नमस्कार, मैं हूं मयूरी श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं prime tv. रुक करते हैं खबर की ओर। सूबे के मुखिया योगी आदित्यनाथ आज ghaziabad दौरे पर रहेंगे। इस दौरान सीएम पीएम आवास योजना, हिंडन नदी का निर्माणाधीन पुल और 41वीं वाहिनी पीएसी में बनाई जा रही 12 मंजिला बैरक का निरीक्षण करेंगे। इसके बाद प्रतिनिधियों और पार्टी पदाधिकारियों के साथ मीटिंग करेंगे। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता प्रवीण जुड़ेंगे। प्रवीण, सूबे के मुखिया योगी आदित्यनाथ ghaziabad दौरे पर हैं, तो क्या तैयारियां की गई हैं?
जी बिल्कुल, देखिए सुबह से ही यहाँ पर तैयारियों का दौर चालू हो चुका है। आप तस्वीरें में दिखाएंगे, देखिए किस तरह से यहाँ पर व्यवस्थाएं की गई हैं। यहाँ पर पुलिस प्रशासन मुस्तैद है। खासतौर पे आपको ये बिल्डिंग दिखा रहे हैं, ये प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत इसका निरीक्षण करने आ रहे हैं योगी आदित्यनाथ। अभी 10 बजे से उनकी बैठक चल रही थी, जो यहाँ पर जो जल विभाग है उसके अंदर उनकी बैठक चल रही थी, पदाधिकारियों से वो बातचीत कर रहे थे। आपको तस्वीरें दिखाएंगे, देखिए ये वो निर्माण जितने भी इमारतें हैं, जो बिल्डिंग है प्रधानमंत्री आवास के अंतर्गत जो आने वाली है, 720 फ्लैट बनाए गए हैं इसके अंदर, इसका निरीक्षण करना है। औचक निरीक्षण पे आ रहे हैं। खासतौर पर जमीनी स्तर पर योगी आदित्यनाथ धरातल पे काम कर रहे हैं। कहीं ना कहीं जो कार्य है, कार्यों को सही तरीके से सुनिश्चित किया जाए, उसको लेकर खासा जानकारी है। यहाँ पर आपको तस्वीरों में दिखाएंगे थोड़ा सा और अंदर किस तरह से अंदर के माहौल बना हुआ है, क्योंकि यहाँ पर जो बिल्डिंगें हैं, बिल्डिंगों का पूरा निरीक्षण हो रहा है। यहाँ पर पुलिस प्रशासन सभी लोग यहाँ पर मुस्तैद हैं, क्योंकि योगी आदित्यनाथ का दौरा काफी महत्वपूर्ण माना जा रहा है ghaziabad के अंदर में। आज ये तस्वीरें हैं, तस्वीरें साफ बयान कर रही हैं कि किस तरह से ये जो प्रधानमंत्री आवास है, सभी का जो निरीक्षण है, एक पूरे यहाँ पर आकर सभी दौरा करेंगे और साथ में पूरे बिल्डिंगों का निरीक्षण करने वाले हैं योगी आदित्यनाथ जी।
ghaziabad आ रहे हैं सीएम, तो वहां के पुलिस प्रशासन का क्या कहना है?
देखिए पुलिस प्रशासन काफी मुस्तैद है, क्योंकि पूरा यहाँ आला कमान यहाँ मौजूद है, डीएम, एसएसपी, सभी लोग जितने भी अधिकारी हैं सब लोग यहाँ मौजूद है। खास तौर पर क्योंकि सीएम का दौरा बहुत ही महत्वपूर्ण माना जा रहा है पश्चिम उत्तर प्रदेश।
प्रवीण, जो सुरक्षा में तैनात है पुलिसकर्मी, आप उनसे बात करने की कोशिश करिए।
जी यहाँ पर कुछ पुलिसकर्मी हैं जो कि यहाँ पर सुरक्षा में तैनात हैं, हम उनसे भी पूछेंगे कि सर यहाँ पर cm yogi का दौरा है, किस तरह से यहाँ पुलिस व्यवस्था की गई है?
पुलिस का पूरा प्रबंध कर दिया गया है। जैसे हमारे उच्चाधिकारी खड़े हैं, सभी फोर्स तैयार खड़े, पूरा प्रबंध है।
देखिए साफ तौर पे यहाँ पर पुलिस प्रशासन काफी मुस्तैद है, क्योंकि cm yogi का जो दौरा है काफी महत्वपूर्ण माना जा रहा है, क्योंकि लगातार यहाँ पर ghaziabad के अंदर में कई सारे ऐसे दौरे हैं जो कि cm yogi द्वारा किए जाएंगे। अभी इसके बाद 11 बटालियन है जो यहाँ पर वैशाली में है, ghaziabad में, वहां पे पहुंचेंगे 11 बजे। उसके बाद लगातार उनके पुल के निर्माण जो किए गए हैं उसका भी निरीक्षण करेंगे लगातार। उसके बाद बुलंदशहर के लिए रवाना हो जाएंगे। जी
cm yogi के साथ कौन कौन से मंत्री मौजूद रह सकते हैं?
जी बिल्कुल, देखिए यहाँ पर ghaziabad से मंत्री जो हैं जितने वो अधिकारियों से बातचीत चल रही है, सभी आला जितने भी पार्टी के पदाधिकारी हैं उनसे बातचीत चल रही है, बातचीत का दौर लगातार जारी है। कुछ ही क्षणों में यहाँ पर cm yogi पहुंचने वाले हैं। जैसे ही उनका काफिला यहाँ पहुंचेगा तत्काल यहाँ पर वैसे ही अलर्ट हो जाएंगे सभी पुलिस कर्मी हैं। और खासतौर पे जो ये निरीक्षण जिस तरह से किया जा रहा है, आवास का आवास में तस्वीरों में दिखाना चाहूंगा कि जिस तरह से यहाँ पर ये देखिए, क्योंकि ये जो पीएम आवास के अंतर्गत जितने भी फ्लैट बने हुए हैं यहाँ पर खासतौर पे ये निरीक्षण किया जाना है, क्योंकि ये नोएडा ghaziabad नहीं है। हालांकि जिस तरह से निरीक्षण होना है वो बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि अभी तक जिस तरह से अन्य सरकारें भी नहीं दिखाई, लेकिन जमीनी स्तर पर योगी आदित्यनाथ आकर उन चीजों का मुआयना करेंगे, उन छोटी छोटी फिर इन आवासों के अंदर में, इन भवनों में क्या कुछ कमियां रह रही है, खासतौर पे इस पर खासा ध्यान दिया जाएगा। जी
ghaziabad की जनता को क्या कुछ सौगात मिल सकती है सीएम के जरिए?
जी बिल्कुल, देखिए ghaziabad की जनता को बड़ी सौगात देंगे, क्योंकि सीएम का दौरा बहुत ही खास महत्वपूर्ण माना जाता है जहां भी सीएम जाते हैं। हालांकि लगातार डिप्टी सीएम, दो डिप्टी सीएम भी आ चुके हैं यहाँ पर, जितना पश्चिमांचल का जितना भी एरिया है यहाँ पर उन्होंने भी दौरे करे, लेकिन हालांकि cm yogi का जो दौरा है ये बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि जितने भी यहाँ से बुलंदशहर, मेरठ लगातार, क्योंकि रात्रि विश्राम भी यही ghaziabad में किया था cm yogi आदित्यनाथ ने, और हालांकि बुलंदशहर से आने के बाद भी फिर यही विश्राम उनका होना है, तो कई महत्वपूर्ण योजनाओं को हरी झंडी भी दिखाएंगे और कहीं ना कहीं एक बड़ी सौगात ghaziabad वासियों को मिल सकती है। जी
ghaziabad आ रहे हैं cm yogi, तो वहां की जनता में कैसा माहौल है, इसे लेकर कुछ बता सकते हैं?
देखिए, आज के समय में अपनी बहन के पास गए थे cm yogi, जो कि राजनगर एक्सटेंशन में है उनका आवास है, तो वहां जिस तरह से गए तो वहां बच्चों में खासा उत्साह देखने को मिला। हालांकि यहाँ के जितने भी क्षेत्रवासी निवासी हैं जो ghaziabad के, काफी उत्सुक हैं, खासतौर पे जो भाजपा के कार्यकर्ता हैं, पदाधिकारी, वो भी खासा खुश नजर आ रहे हैं, क्योंकि जिस तरह से लगातार सीएम और डिप्टी सीएम के दौरे लगातार ghaziabad में देखने को मिल रहे हैं, तो हालांकि कहीं ना कहीं एक बड़ी सौगात ghaziabad की जनता को मिल सकती है, इस पर महत्वपूर्ण फैसला लिया जा सकता है। जी
धन्यवाद प्रवीण इस खबर पर जुड़ने के लिए। औरैया जिले में यमुना नदी का जलस्तर एक बार फिर बढ़ जाने से आम आसपास के गांव में अब पानी घुसने लगा है। वहीं गांव के लोग एक बार फिर डर के साए में जीने को मजबूर हैं। पानी भरने की वजह से अजीत मल के सिकोड़ी मोहानी कला गांव का रास्ता पूरी तरह से बंद हो चुका है, जिस पर प्रशासन अपनी पूरी नजर बनाए हुए है। साथ ही प्रशासन की तरफ से गांव वालों को सतर्क रहने को भी कहा गया है।
का जलस्तर एक बार फिर बढ़ जाने से आसपास के गांवों में भी अब पानी घुसने लगा है। वहीं गांव के लोग एक बार फिर डर के साए में जीने को मजबूर हैं। पानी भरने की वजह से अजमत मल के सिकोड़ी मोहानी कला गांव का रास्ता पूरी तरह से बंद हो चुका है, जिस पर प्रशासन अपनी पूरी नजर बनाए हुए है। साथ ही प्रशासन की तरफ से गांव वालों को सतर्क रहने को भी कहा गया है। यमुना नदी का जलस्तर तेजी से बढ़ता नजर आ रहा है। गांव में भी अब पानी घुसने लगा है। वहीं गांव के लोगों में डर का माहौल देखने को मिल रहा है। यमुना नदी का जलस्तर लगातार तेजी से बढ़ रहा है। पानी भरने की वजह से कई गांव खतरे में हैं। जिला प्रशासन अपनी पूरी नजर बनाए हुए है। साथ ही प्रशासन की तरफ से कई गांव में अलर्ट रहने के लिए कहा गया है। औरैया जिले में यमुना नदी का जलस्तर तेजी से बढ़ जाने से आम आसपास के गांवों में अब पानी भरने लगा है। वहीं बढ़ते पानी को देखते हुए लोगों में डर का माहौल देखने को मिल रहा है। लोग डर के साए में जीने को मजबूर हैं। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता शाहिद हमसे जुड़ेंगे। जाहिद हमसे जुड़ेंगे। जाहिद, औरैया जिले में यमुना नदी का जलस्तर तेजी से बढ़ रहा है, इसको लेकर क्या जानकारी है आपके पास?
जी, मैं आपको बता दूं, कोटा बैराज से कई क्यूटन के हिसाब से पानी छोड़ा गया है। इससे लेकर औरैया का जनपद का आसपास जल स्तर बढ़ने से ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों ने पलायन करना शुरू कर दिया है। इस संबंध में prime tv की टीम ने रियलिटी चेक करी, वहां पर जाकर लोगों से बातचीत भी की तो उन्होंने बताया कि यमुना नदी का स्तर 2021 के बाद अब 2022 में भी जल स्तर काफी रुद्र रूप देखने को मिल रहा है। वहीं अगर जिला प्रशासन की बात की जाए तो उन्होंने पूरे पुख्ता इंतजाम कर रखे हैं। ग्रामीणों की स्वास्थ्य विभाग की टीम भी लगा रखी है, पशुपालन टीम भी लगा रखी है, उसके अलावा भी कई निगरानी चौकियां भी बना रखी हैं।
और क्या कुछ तैयारियां की गई हैं बढ़ते बाढ़ को देखते हुए?
बढ़ते बाढ़ को देखते हुए एनडीआरएफ की टीम भी जिला प्रशासन द्वारा बुलाई गई है। वहीं राहत सामग्री का भी इंतजाम किया गया है और जो निचले स्तर पर बसे हुए ग्रामीण क्षेत्र थे उनको उठाकर उचले स्तर पर पहुंचाया गया, जहां पर उनको सुरक्षित स्थान मिल सके और उन लोगों ने एक कैंप के माध्यम से वहां पर अपना गुजारा बसर रह रहे हैं।
धन्यवाद जाहिद इस खबर पर जुड़ने के लिए। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime tv.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।